हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 अप्रैल से लेकर 17 अप्रैल तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रिडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टारो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं Knight of Pentacles reverse and deliverance. और देखिए, डिलीवरेंस का कार्ड कहीं किसी चीज़ के डिलीवर होने की, किसी चीज़ के मिलने की बात करता है। और देखिए, कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो ये डिलीवरेंस, ये मिलना सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर एक प्रॉब्लम, एक मसला आप फेस कर रहे थे और इस वीक उसी का ही हल, उसी का ही सोल्यूशन आपको मिल रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई पेमेंट आपकी डिले हो रही थी, वो इस वीक मिल रही है। कुछ के लिए कोई न्यूज़ हो सकती है, कोई फ़ोन कॉल, कोई ईमेल हो सकता है, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। अगेन देखिए, कोई भी चीज़ इस वीक आपको मिलती हुई दिख रही है, आपको डिलीवर होती हुई दिख रही है, जो एक सुकून, जो एक you know relief आपके लिए लेकर आ रही है। लेकिन फिर भी देखिए, सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप खड़े हुए हैं, आप रुके हुए हैं, आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं। कहीं आप you know बहुत श्योर, बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होना चाह रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले, अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले। तो देखिए, किसी भी चीज़ के लिए अच्छे से सोचना, अच्छे से चीज़ों को समझना
बहुत अच्छी बात होती है, बहुत इम्पॉर्टेंट भी होता है। लेकिन जब हम टू मच ही सोचने लग जाते हैं, चीज़ों को समझने लग जाते हैं, टू मच ही सेफ्टी सिक्योरिटी पे फोकस करने लगते हैं, तो कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटी को हम मिस करते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि आप चीज़ों को सोचें, समझें और जैसे ही आपको ये एहसास हो कि भाई सब ठीक ठाक है तो आप एक्शन लें, इनिशिएटिव्स लें और आगे बढ़ें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of wands reverse and obstacles. देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, टुगेदरनेस की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है, change of place, change of location की भी बात करता है, वेकेशन पे जाने की बात करता है, फन मज़ा मस्ती की भी बात करता है। और इस वीक देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी रिवर्स है और फोर ऑफ वॉन्ड्स के नीचे ऑब्स्टिकल्स का भी कार्ड है। तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं, कुछ अड़चने, कुछ चैलेंजेस, कुछ ऑब्स्टिकल्स रहते हुए दिख रहे हैं। देखिए ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होंगी, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, लेकिन फिर भी कुछ इश्यूज, कुछ ऑब्स्टिकल्स तो रह रहे हैं। और देखिए ये सबके लिए डिफर करेंगे अगेन, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन इस वीक आपकी लाइफ में हो रही है और उसी से ही रिलेटेड कुछ चैलेंजेस हैं, कुछ ऑब्स्टिकल्स हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ आप सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं, एक गेट टुगेदर, एक रीयूनियन चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कुछ you know अड़चने हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस के साथ एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं, उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शंस चाह रहे हैं, ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड अगेन कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि change of place, change of location से रिलेटेड अगेन कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। तो यहाँ पे देखिए सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफ़र करेगा, लेकिन इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी कुछ ऑब्स्टिकल्स इस वीक रह रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फिक्स्ड मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है होल्ड your vision. तो देखिए जो भी आप चाहते हैं उसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है सबसे पहली बात कि आप एक विज़न बनाएं और इस विज़न को आप होल्ड करें, उस विज़न के ऊपर आप फोकस करें। क्योंकि देखिए फर्स्ट स्टेप अपनी डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए एक क्लैरिटी लाना होता है, एक ख्वाब देखना होता है, एक विज़न बनाना होता है। तो देखिए यहाँ पे कार्ड्स कह रहे हैं कि आप सबसे पहले इस फर्स्ट स्टेप को करें और देखिए ऐसा आप करेंगे तो कहीं फिर से मैं कहूँगी एक क्लैरिटी आएगी और आप बेटर भी फील करेंगे।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है और इसके हिसाब से मंडे का दिन इस वीक आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट रह सकता है एंड लकी कलर आप लोगों के लिए होगा वाइट। तो ये था Capricorn आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।